हाथ वेवने रागनी होगी अजीद सिंग राजवाला के किस्से से और सुमिख बात कि जब है अजीद सिंग राजवाला से शादी करके लाता है पहली पहली रात है दोनों एक साथ लेक रहे हैं अजीद सिंग बीच में कठार लगा देता है पूछने लगी पिया डी ऐसी क्या बात है मुझसे क्या गंती हो गई अरे मैं तेरी नई नमेली दुलान हूँ तुझे प्यार करना चाहिए तो किस तरह से अजीद सिंग समझाने लगा और क्या राजबाला कहने लगी दोनों के सवाल जवाब श्रागनी के द्वारा हो रहे हैं अजी श्रागनी को लेकर के या निंदर सर्धाना पहलाजपूर फरिदाबाद वे मेडम अनुराधा स्वर्मा मुझा फर्लगर ये बताया मुझा फिर मैं दुल भाने तेरी नई नविली बैठी बाट मैं और चुपकी हो के सोजा बाला प्यारी खाठ में हो मैं दुल भाने तेरी नई नविली बैठी बाट मैं औरी चुपकी हो के सोजारी बाला प्यारी खाट में हो तेरी गल्या शादी करके मैं भी आजी आई आरी साथनी भाया तोटे में मेरी करदी मन चाहिए तेरी गल्या शादी करके मैं भी आजी आई मेरा साथनी भाया तोटे में मेरी करदी मन चाहिए क्यों करने गाच राई पिया तेरा गाट चाट में औरी चुपकी हो के सोजारी बाला प्यारी खाट में हो हस्ते हस्ते पिया जी मेरा गुंगट खोलिये है तेरा पती मजबूर तु करवट लेके सोलिये हो हस्ते हस्ते पिया जी मेरा गुंगट खोलिये हे तेरा पती मजबूर तु करवट लेके सोलिये मीठा मीठा बोलिये हो खोना घाट में और चुक्की हो के सोजारी बला प्यारी घाट में बला मेरी मजबूरी है अच्छा ऐसी कौन सी मजबूरी है प्याजी दुल्हन बना के लाए हो और ये तलवार बीच में रखती बहुत बड़ी मजबूरी है ये भी बताऊगा क्या सुथिरी सुन्दर कोण्या क्या सुथिरी सुन्दर कोण्या पिया तेरी गोरी चुपकी हो के सोजारी बना प्यारी खाट में अच्छा है हो लेकिन पिया जी जब आपको ये कटार ही बीच में रखनी थी तो आपने मुझे से शादी क्यों की वो भी धरम की बात है सेज पे धरी कटार पिया जी इसका भेद बताना ओ न्यू लिखता हरे राम बेसला पड़ गया धरम निभाणा सेज पे धरी कटार पिया जी इसका भेद बताना और इन्यू लिखता हरे राम बेसला पड़ गया धरम निभाणा ज्यानिंदा सरधाना अनो शर्मा खाट मैं चुपकी हो के सोजारी बाला प्यारी खाट मैं मैं दुलगाने तेरी नई नवेली बैठी बात मैं चुपकी हो के सोजारी बाला प्यारी खाट मैं हो हो